एक सर्विस्में के लिए सेकेंड कैलियार में सेट होना बहुत बड़ा एक सवाल है कोई भी कोर्स करें उसके बाद तुरत आपको जब मिल जाएगा ऐसे तो नहीं है फिर भी बहुत लोगों को रिसेटलमेंट अच्छा रिसेटलमेंट अफ़र मिल रहे हैं कि अब मेनत करना पड़ेगा जो अपने काम ढंक से करते हैं एफिशेंटली करते हैं दूसरा अपना केरियर का भी धहन रखते हैं क्योंकि उनको यह चीज उनका दिमाग में होता है हमेसा कि मैं भोज में हमेसा रहने वाला नहीं हूँ मुझे एक दिन रिटायर होना है और रिटाय उसके लिए हो तैयारी करते हैं प्लानिंग करते हैं जुरत पर तो एडुपषिनल कौलिफिकेशन को अध्यों भी करते हैं प्रोफेशनल कॉलिफिकेशन नहीं है, smart worker है, इसके मालब देखें नहीं है कि hard work नहीं करना, मैं बिल्कुली किसी को discourage नहीं कर रहा हूँ, dedicated रहना इस तो अच्छी बात है, चाहे कोई भी काम हो कहीं भी आपको dedicated रहना बहुत ही अच्छी बात है, पर हमारा जो defense का जो काम है, जो military duties होता है, उस बे dedicated तो रह रहना ही रहना है, साथ-साथ आपको AB ध्यान में रखना है कि आपने जिन्दगी भर फोज में नहीं रहना, आपको एक दिन retire होना होगा, और आपको बहुत early age में retire होना है, उसके बाद आप कैसे सेट होंगे, उसका planning अभी से करना है, आप काम करूं, आपको जितना काम दिय है बहुत efficiently करो,